subscribe कीजिए हमारे चैनल को और बेल आइकॉन को दबाइए हमारी latestvideo सबसे पहले देखने के लिए।
Hello friends, welcome to E N T Gurgaon dot com. मैं हूं doctor Manish Prakash, senior E N T consultant, Mayom hospital Gurgaon से। आज मैं आप लोगों से एक बहुत ही कॉमन प्रॉब्लम के बारे में बातचीत करूंगा, जिसे कहते हैं tinnitus. Tinnitus माने के कानों में सीटी बजना या फिर घंटियों जैसी आवाज़ आना। Tinnitus दो तरीके का होता है, एक सब्जेक्टिव tinnitus, दूसरा ऑब्जेक्टिव tinnitus. सब्जेक्टिव tinnitus में सिर्फ ये आवाज़ें पेशेंट को ही सुनाई देती हैं, क्योंकि ये कान के अंदर से जनरेट हो रही होती हैं और हमारे कानों के अंदर जो hearing सिस्टम होता है, जिसमें कॉक्लियर हेयर सेल्स होती हैं और कॉक्लियर नर्व होती हैं, ये कॉमन जगह होती है जहाँ से ये sound शुरू होती है। अक्सर इस एरिया में डैमेज की वजह से ये sound शुरू हो जाती है। दूसरा सब्जेक्टिव tinnitus, दूसरा ऑब्जेक्टिव tinnitus हमारे कान के आसपास जो मांसपेशियां होती हैं, जो जोड़ होते हैं और जो खून की नलियां होती हैं, उनके प्रॉब्लम की वजह से ऑब्जेक्टिव tinnitus उत्पन्न होता है। कॉमन जो कारण होते हैं कान के अंदर, जैसे कि कान में मैल जम जाना या कान के पर्दे में डैमेज हो जाना या कान में कोई इन्फेक्शन हो जाना, ये कॉमन ट्रीटेबल Causes हैं tinnitus के। हम इन कारणों को अगर रिमूव कर देते हैं या ठीक कर देते हैं तो ये जो tinnitus की आवाज़ है ये टेम्परेरी होती है और थोड़े समय में ये चीज़ ठीक हो जाती है। अक्सर हम देखते हैं कि tinnitus में hearingloss भी होने लगता है। ये एक यूजुअल सब्जेक्टिव tinnitus का कारण है, जिसमें हमारी hearing नर्व डैमेज हो जाती है या वीक हो जाती है। कई बार ये एज की वजह से हो सकता है, कई बार ये कोई दवाइयों के असर की वजह से हो सकता है, जिनको हम लोग ओटोटॉक्सिक मेडिकेशन कहते हैं। और कई बार ये कान की जो नस होती है सुनाई की, अगर उसके ऊपर कोई रसौली या कोई दबाव बन रहा हो तो भी इस तरह का सिम्टम हो सकता है। जो tinnitus होता है उसको हम टेस्टिंग करते हैं। उसके लिए हम पहले एक ear का एंडोस्कोपिक एग्जामिनेशन करते हैं, जिसमें हम पर्दे की जांच करते हैं, कोई मैल तो नहीं है, कोई पर्दे के ऊपर दबाव तो नहीं है, कोई पर्दा सिकुड़ तो नहीं रहा है, या कोई पर्दे के पीछे कोई फ्लूइड या बलगम तो नहीं जमा हो गया है। पहले ये ट्रीटेबल Causes जो tinnitus के हैं इनको हम रूल आउट करना ज़रूरी होता है। उसके बाद हम सुनाई का टेस्टिंग करते हैं, जिसको हम लोग ऑडियोमेट्री का टेस्ट कहते हैं और इम्पीडेंस का टेस्ट कहते हैं। इसके साथ ही साथ हम tinnitus को मैपिंग करते हैं, जिसको tinnitus मैचिंग टेस्ट कहते हैं, जिससे किस फ्रीक्वेंसी पे और किस इंटेंसिटी पे tinnitus हो रहा है हम इसको पकड़ सकें। इसके बाद हम इसका treatment करते हैं। इसका जो treatment है वो इसके कारण पे डिपेंड करता है। अगर हमें सुनाई की नस में कोई कमज़ोरी मिलती है, अगर हमें साथ में hearing नर्व में डैमेज मिलता है, तो हम लोग hearingaid का treatment देते हैं, जो hearingaid में एक tinnitus मास्कर लगा के देते हैं, जिससे ये sound हमारी दबने लगती है और पेशेंट की सुनने की क्षमता भी अच्छी होने लगती है। अक्सर ये आवाज़ दब जाती है पर पूरे तरीके से ख़त्म नहीं हो पाती, क्योंकि पेशेंट की सुनाई बेहतर हो जाती है। हम आसपास की जो एम्बिएंट नॉइज़ है उसको ज़्यादा सुन पाते हैं, तो हमारी अंदरूनी sound कम फील हमें होती है और कम डिस्टर्ब हमें करती है। इसके साथ साथ कुछ दवाइयाँ हैं जो हम देते हैं जिससे कान की नस में जो सूजिश हो या कान की नस की जो कमज़ोरी हो वो कवर अप हो सके। इस तरह की नर्व विटामिन से जैसे कि जिंको बाइलोबा हो गया, मिथाइल कोबालामिन हो गया, कैरोवेरिन हो गया, कुछ हद तक tinnitus को कम किया जा सकता है और कुछ केसेस में tinnitus इनसे पूरी तरह ख़त्म भी हो सकता है। इसके साथ साथ जो लेटेस्ट treatment tinnitus का हमारे पास अवेलेबल है उसको हम लोग कहते हैं tinnitus therapy, और इसमें हम लोग एक स्पेशल तरह की sound को बनाते हैं जो एक तरह से नॉइज़ कैंसलेशन का काम करती है, जिससे हमारी कान के अंदर से उत्पन्न होने वाली sound कैंसिल हो जाए और दबती रहे, जिससे कि पेशेंट को इस तरह की परेशानी से राहत मिल सके। इसके साथ साथ हम पेशेंट को और एडवाइस करते हैं कॉग्निटिव बिहेवियरल therapy के बारे में। माने कि पेशेंट को हमें दिमाग से उसके स्ट्रेस को फ्री करना है, थोड़ा उसको योगा की तरफ, मेडिटेशन की तरफ ध्यान देने की ज़रूरत है, जिससे कि जो हमारे मानसिक तौर पे जो पेशेंट परेशान होता है इस sound से, जैसे उसको लगता है कि ये कोई दिमाग में ख़तरे की घंटी बज रही है या कोई उसका अंतिम समय आने वाला है, तो ऐसी चीज़ों को और ऐसे नेगेटिव विचारों को हम कम कर सकें। इसके साथ साथ हम देखते हैं कि पेशेंट्स अगर घर में या रात में सोते समय बैकग्राउंड म्यूज़िक अगर कोई चला के रखें, चाहे कोई भजन का या कीर्तन का या ज़ेन म्यूज़िक का इस्तेमाल अगर करें, तो भी इस कान में tinnitus की जो sound उत्पन्न हो सकती है उसको हम दबा सकते हैं, उसको थोड़ा सा हम कम कर सकते हैं। और इस तरीके से ज़्यादातर पेशेंट्स जो हमारे होते हैं वो इस sound से रिलैक्स्ड फील करते हैं और उनको डे टू डे लाइफ में जो डिस्टर्बेंस होती है उसमें उनको कमी मिलती है। ये बात सही है कि tinnitus को हम पूरी तरीके से ख़त्म नहीं कर सकते और इसके कोई भी एक कारगर treatment हमारे पास नहीं है, लेकिन अगर हम पेशेंट्स की पूरी अगर हम उनको चेक करें तो उसका कारण क्या है, अगर हम वो आइडेंटिफाई कर पाते हैं तो ज़्यादातर पेशेंट्स हमारे ठीक हो जाते हैं और अच्छा महसूस करते हैं इस प्रॉब्लम से। Thank you.